जय स्रीमन नारायना तलाका विश्तित कुराहरू रामानुजदास स्रीमान कट्टू वेनुक पाश्वामी ले वन्नुवैको जा। तेस्ट्रो अज्याया कर्मयोग स्लोक स्वाहिती। कामायेशा, क्रोधायेशा, रजोगुन्ना, समुद्भवाहा, महासेनो, महापापमा, विध्येनम, इहवैरिनम, ओम। गीता तारे स्रीक्रिष्ण परमात्मा अर्जुन संग्षंगे राखेर निस्काम कर्मयोग हामी सवैलाज सम्झावनुँँचा, परमात्मा हनुँचा, अर्जुन, कुन सक्तिको प्रभाबले हामी पाप गर्चाउं। तो रजो गुण को कारण हो। यही रजो गुण को कारण मानबमा भवतिक आनंदको इक्ष्यास जागरित हुँचा। भवतिक आनंदको शीमा मुदैना, जती भायपनी कम हुँचा। जब ती आखांच पुरा हुदैनन, भवतिक आनंदमा ठेश लाग्छा। तेश को कारण मानिस रिषाउंचा। यह रीष को कारण मानिस रुपाप गर्चन। रीष ले संसारलाई दुवाउंचा। जो आत्मज्यान प्रात्त गर्न चहांचा। उसले रिष भने को सत्र हो भने भुजनिक पाथा। रिष को उतपत्ती भवतिक आनंदको इक्छा बात हुँचा। यह सरी भगमान स्रीक्ष्णा परमात्मा रिष खतर्नात भाय को ब्याक्षा गर्ण चा। तेसेले परमात्मा बाता ब्यक्ता वाय अनुशार हानी आख्रों रीष नियंत्रण मा राखाऊं। श्रीमत भागवत गीता को संपुर्ण सार स्रीक्रिष्णा परमात्मा ले अध्याय अठारग स्रोक 65 तेकी सत्तरी मा आज काम गरने दिन वाय करचा। सिक्रिष्णा भन्नुँचा मा इआच कुरा पच्छावने हरु लाई माया गर्छू। मती भक्त हरुको सबै प्रकार ले रक्षा गरने छू। सिक्रिष्णा परमात्मा द्वारा रागवत कीताज सब स्विनी सके पची अर्जुन भन्चन करिश्वा वचनम थाव और थार कृष्णा मती मिले भने जस्तो गरने छू। तेसे ले सिक्रिष्णा ले अर्जुन लाई सबै प्रकार का सपलता रभीजे हरु प्रदान गरनुगायो। हामी इए आठ कर्मा हरु पालन गरने वाचा परमात्मा लाई यो बचन दिनु मंदा ठिलो कुने पूजा तो यग्या छेना। ये आठ प्रतिक्या आपने मन रर रिदे मार आखेर बाचा गरू। येसरी हमी श्री कृष्ण लाई अहम्रो बचन दिदै। हमी सबैले श्री कृष्ण को मुहार को उज्यालो पन को आनन्दी भयर कल्पना गरू। जय स्रीमन नारायन। ये हुन हमरा आठ बाचा हारू। हमरो पहिलो प्रतिक्या हे स्रीमन नारायन तपाइने निल्दे संद दिनु भयर अनुसार मसादे तपाइनको ध्यान र विचार गरू। आमरे दोस्रो प्रतिक्या, हे स्रिमन नारायन, तपायने भन्नुभाय अनुसार, म सदे तपायन को भक्ता रहने छुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ ए शीमन नारायन, म fahren तापाइं को ममययकन सरंचरण को सब्द हरु समय चीए। तापाांय आमफा कनम समय प्रण गरंपा भनढ़नों भाएक। शीमन नारायन के खारायन, म ह swapा हाजरों और आत्म समय प्राण कर्णप हुग. आम्रो 7 प्रतिक्या थे स्रिमन्नारायन तप हैंले हाम्रों लागी श्रिमाध्भावत गीता प्रदान गरनेरा आमी सब्हेला अनुप्रहला आशिर्वात दीनुभायक छो मौं दैनिक कम्तिमा यहँटा श्लोक पड़चु वास्चन छो आम्रो आठ्ण प्रतिक्या ये श्रिमन नारायन तपाइले संपुल्ण मानर तालाई गिता प्रगान करनु भयों गिता का दैवी बचन हरू अरू हरू लाई पनि बताओं ने छुरू हामी ले भर्खरे परवात मालाई आम्रा आज बाचा करें श्रिमन नारायन आमी हर एक दिन बचन दिनु भने को पुजा हो आमी अटल विश्वात का साथ बाचा करों हे श्रिमन नारायन हाजूर ले जे भन्नु होंचा तेई गर्चु हाजूर को 51 सार रिवार गर्चु महाजूर को मात्र लागी काम गर्चु स्री म Нारायन करि शेव वचनम्ताव अर थाथ स्री मन नारायन मत्त अपक्यों नीवेसन उनुछा काम गर्चु सर्वम स्री किष्राण प्रमस्तु जै स्री मन नारायन कामयेशा, क्रोधयेशा, रजोगुनना, समुद्भवाह, महासेनो महापापमा विद्धियेनम इहवैरिनम वूम् कामयेश क्रोधयेशह रजोगुनसमुद्भवह महासेनो महापापमा विद्धियेनमिहवैरिनम वूम् श्रीमनारायना करिश्ये वचनम् तवा सर्वंश्री कृष्नार पनमस्तु जै श्रीमनारायना जै श्रीमनारायना संपूर्ण भक्त जन हरुमा विशे संगरोध। आमरो जीवनमा सबै चीज हरुमा आमे छनिक पढ़नाम प्राप्तगर्ना चहां स्रम। यह प्राप्तगर्ना दैनिक एक मिनेट नारायन इस्तोत्रम पढ़ना होज। नारायन इस्तोत्रम प्राप्तगर्ना को लागी यह वेफसाइट माँ www.narayanastram.org यह ता गरी आपना नाम रए इमेल पर लान गरना होज। ता पाइले इमेल माँ PDF पाउन होने चांग। PDF मा रामायन स्लोक एक गीतास्तो र एक विश्न नामान। इतिन वटा नारायन स्तोत्रम पढ़निंच। सबैले इस स्लोक को फरक संग्योचन प्राप्तगर्चन। जब सबैले पढ़्चन वासुन्चन तिन इहर को नारायन स्तोत्रम दैनिक 24 वक्त हरु सही। शमपुना रामायन प्रायन को एक चकर स्मध भागवडगीताप्रायन का त्यतिछ परीक्रमां शरी विश्न शरीन स्रणाम श्तोत्रका 24 परीक्रमां बिधार्योचि जय श्रीमन नारायन।